बस्पा से दूर रहकर कैसे माया मती की जमीन खिसका रहे हैं अखलेश यादव। सपा मुक्या अखलेश यादव लगातार दोहरा रहे हैं कि वो बड़े दलों के साथ अब गठबंदन नहीं करेंगे। इससे साफ है कि 2024 के आम चुनाव में सपा और बस्पा अलग ही चुनाव लड़ेंगे। लेकिन अखलेश यादव ये भी दोहराते रहते हैं कि भाश्पा को हराने के लिए अंबेटकर वादियों और लुहिया वादियों का साथ आना जरूरी है। बस्पा से दूर रहने के बाद भी वो इस रड़नीती पर काम करते दिख रहे हैं। सवाजबादी पार्टी के पदादिकारियों की नई सूची में ये बात साफ दिखती है। अखलेश यादव ने एक तरफ आजम खां जैसे वरिष्ट नेता को महा सचीव की पत पर बरकरार रखा है। तो वहीं चाचा शियुपाल यादव को भी यही जिम्मेदारी दे कर सम्मानित किया है। इसके अलावा सपप पदादिकारियों की सूची में बसपा से आये नेताओं की बड़ी संख्या है। ये नेता ओबीसी और दलित समुदायों से आते हैं। इनके जरिये अकलेश यादव ने लोहियावादी और अम्मेटकर वादियों को साथ लाने की कोशिश की है। एक तरफ तमाम विवादों के बाद भी उन्होंने स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे पिछडे नेता को रास्टी महासच्यू बनाया है। तो वही इंद्रजीत सरोज को भी ये जिम्मेदारी दी है। दोरों नेता कभी मायावती के बेहद करीबी थे और बस्पा के कध्यावर नेताओं में शामिल थे। बस्पा से ही आयलाल जी वर्मा और रामचल राजभर को भी महासच्यू का पत दिया गया है। इनके जर्ये अकलेश यादव ने ये संदेश देने की कोशिश की है कि सपा अकेले यादव और मुस्लुमों की ही पार्टी नहीं है। उन्होंने कुर्मी, मौर्य और राजभर जैसे समुदायों के नेताओं को प्रमोट कर OBC दलित एकता का एक गुल्दस्ता तयार करने का प्रयास किया है। माना जा रहा है कि 2017 के मुकाबले 2017 के विधानसबा चुनाओं में सपा की सीटों में जो इजाफ़ा हुआ था उसके पीछे भी यही वज़ा थी। हलाकि अखलेश यादो पर आरोप लगते रहे हैं कि वो गैर यादो, OBC नेताओं और दलित समुदायों की नेताओं को बहुत प्रमोट नहीं करते हैं। अखलेश यादो पर मुस्लिमों का एक वर्ग आरोप लगाता रहा है कि भाश्पा सरकार ने जब आजम खां पर शिकन जग कसा तो उन्होंने उसका समर्थन नहीं किया। विधायक कपत कोने वाले आजम खां के लिए ये राजनीति करियर का सबसे बुरा दौर माना जा रहा है। पिर भी अखलेश यादो ने उन्हें रास्टी मासच्यू बनाया हैं और लिस्ट में शिपाल यादो से भी उपर उनका नाम है। इसके जर्ये उन्होंने संदेज दिया है कि मुस्लिमों को लेकर उनकी नीती में कोई बदलाव नहीं है। यूपी की मुस्लिम सियासत में आजम खां को एक चहरे के तौर पे जाना जाता है। इस चैनल को देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें।